नमस्कार, नॉलेज पॉइंट में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको 11 ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC, BiharPolice, Daroga समेत SSC जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। ये सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। तो आइए देखते हैं आप कितने सवालों का सही जवाब दे पाते हैं। सवाल नंबर एक, बिहार में सबसे गर्म जिला कौन सा है? A Kaimur, B Rohtas, C Gaya, D Bhagalpur. और इसका सही जवाब है सी गया। सवाल नंबर दो, बिहार में बहने वाली किस नदी का वास्तविक नाम कौशिकी है? ए बागमती, बी बूढ़ी गंडक, सी सोन, डी कोसी। और इसका सही जवाब है डी कोसी। सवाल नंबर तीन, बिहार में सबसे ज्यादा खेती की जाने वाली फसल कौन सी है? ए चावल, बी गेहूं, सी मक्का, डी सरसों। और इसका सही जवाब है ए चावल। सवाल नंबर चार, भारत में अलग पाकिस्तान बनाने की मांग कब उठी थी? ए 1907 में, बी 1922 में, सी 1931 में, डी 1940 में। और इसका सही जवाब है डी 1940 में। सवाल नंबर पांच, आगरा शहर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? A Firoz Tughlaq, B Sikandar Lodi, C Alauddin Khilji, D Akbar. और इसका सही जवाब है बी सिकंदर लोदी। सवाल नंबर छह, अर्थशास्त्र के लेखक चाणक्य किसके समकालीन थे? A Chandragupta Vikramaditya, B Samudragupta, C Chandragupta Maurya, D Ashoka. और इसका सही जवाब है सी चंद्रगुप्त मौर्य। सवाल नंबर सात, इनमें से कौन एक अदिश राशि है? ए ऊर्जा, बी बल आघूर्ण, सी त्वरण, डी संवेग। और इसका सही जवाब है ए ऊर्जा। सवाल नंबर आठ, इनमें से किसे तरल सोना कहा जाता है? ए प्लेटिनम, बी अम्लराज, सी पेट्रोलियम, डी पायरीन। और इसका सही जवाब है सी पेट्रोलियम। सवाल नंबर नौ, 2021 में तेरहवें ब्रिक्स सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश ने की? A Brazil, B Bharat, C रूस, डी दक्षिण अफ्रीका। और इसका सही जवाब है बी भारत। सवाल नंबर दस, किस राज्य ने डकैत संग्रहालय बनाने की घोषणा की है? A Uttar Pradesh, B Bihar, C Jharkhand, D Madhya Pradesh. और इसका सही जवाब है डी मध्य प्रदेश। सवाल नंबर ग्यारह, भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन है? A Gujarat, B Maharashtra, C Tamil Nadu, D Andhra Pradesh.
और इसका सही जवाब है ए गुजरात। पिछले सेट में हमारे जिन दर्शकों ने सबसे ज्यादा सही जवाब दिए उनके नाम है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे इस सेट में आप कितने सवालों के जवाब दे सके हैं, आप हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। सबसे ज्यादा सही जवाब देने वालों का नाम हम अगले वीडियो में बताने की कोशिश करेंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।